आप सभी को मेरा नमस्कार जे मातारानी की तो दोस्तो आज के हमारे इस वीडियो में हम आपके लिए अगहन अमाउस की कहानी लेकर आए हैं दोस्तो एक समय की बात है एक गाव में एक गरीब ब्रहामन परिवार रहता था उसके परिवार में पती-पत्नी के अलावा एक पुत्री भी थी वहे पुत्री दीरे-दीरे बड़ी होने लगी उत पुत्री में समय और बढ़ती उमर के साथ सबी इस्त्रियोचित गुणों का विकास हो रहा था वहे लड़की सुन्दर संसकारवान और गुणवान थी किन्तु गरीब होने के कारण उसका विवा नहीं हो रहा था एक दिन उस ब्रहामन के घर एक सादू माराज पधारे वो उस कन्या के सेवा भाव से काफी परसन हुए कन्या को लंबी आयू का अशिर सादू माराज से उपाय पूछा कि कन्या एसा क्या करे कि उसके हाथ में विवायोग बन जाए सादू माराज कुछ देर विचार करने के बाद अपनी अंत्र डस्टी से ध्यान करके बताया कि कुछ दूरी पैर एक गाउं में सोना नाम की धोबिन जाती कि एक महिला अपने बेटे और बहु के साथ रहती है जो बहुत ही आचार विचार और संसकार संपन तथा पति परायन है यदि यह कन्या उसकी सेवा करे और वह महिला इसकी शादी में अपनी मांग का सिंदू लगा दे उसके बाद इस कन्या का विवा हो तो इस कन्या का वेदवे योग मिठ सक सादू महाराज ने यह भी बताया की वह महला कहीं आती जाती नहीं है यह बात सुनकर ब्रामर ने अपनी बेटी से सोना धोबिन की सेवा करने की बात कही अगले दिन काण्या प्रातर काल ही उटकर सोना धोविन के घर जाकर साफ सफाई और अन्य सारे काम करके अपने घर वापिस आ जाती एक दिन सोना धोविन अपनी बहु से पूस्ती है कि तुम तो सुबह ही उटकर सारे घर का काम कर लेती हो और मुझे पता ही नहीं चलता बहु ने कहा मा जी मैंने तो सोचा कि आप ही सुबह उठकर सारे काम खुद ही कर लेते हो मैं तो देर से उड़ती हूँ इस पर दोनों सास बहु निगरानी करने लगी कि कौन है जो सुबह ही घर का सारा काम करके चला जाता है कई दिनों के बाद दोबिन ने देखा कि एक कन्या मुह हंदेरे घर में आती है और सारा काम करने के बाद चली जाती है जब वह जाने लगी तो सोना धोबिन उसके पेरों में गिर पड़ी पूछने लगी कि आप कोन है और इस तरह छुपकर मेरे घर की चाकरी क्यों करती है तब कन्या ने सादू मारा दुआरा कही सारी बात बता दी सोना धोबिन पती परायन थी उसमें तेज था वह तयार हो गई सोना धोबिन के पती तोड़ा एस वस्त थे उसने अपनी बहु से अपनी लोट आने तक घर पर ही रहने को कहा सोना धोबिन ने जैसे ही अपने मांग का सिंदूर उस कन्या की मांग में लगाया उसका पती मर गया उसे इस बात का पता चल गया वह घर से निरा जल ही चली गई यह सोच कर की रास्ते में कहीं पीपल का पेड मिलेगा तो उसे भवरी देकर और उसकी परिमर कर्मा करके ही जल गहन करूंगी उस दिर सो मतियमाऊशा थी ब्रामन के घर मिले पुहे पकवान की जगया उसने इट की टुकडे से 108 बार भवरी देकर 108 बार पीपल के पेड की परिकर्मा की और उसकी बात जल गहन किया एसे करते ही उसके पती की मुर्दा सरीर में वापस जान आ गई सो धोबिन का पती वापस जीविट हो उठा इसलिए सो मतियमाऊशा की दिन से सुरू करके जो भी वेक्ती हर अमाऊशा के दिन भवरी देता है उसके सुक और सोभाग्य में वर्दी होती है पीपल के पेड में सभी देवताओं का वास होता है अते जो वेक्ती हर अमाऊश को न कर सके वह सोमवार को पढ़ने वाली अमाऊश के दिन 108 बस्तों की भवरी देकर सोना धोबिन और गोरी गणेश का पूजन करते हैं उसे अखण सोभाग्य की प्राक्ती होती है एसी परचलित परंपरा है कि पहली सोमवती अमाऊश के दिन दान, पान, हल्दी, सिंदूर और सुपारी की भवरी दी जाती है उसके बाद की सोमतिय माउश्या को अपने सामर्ते की साफ से फाल, मिठाई, सुआग, सामगरी, खाने की सामगरी, तैकिदी की भवरी दी जाती है और फिर भवरी पर चड़ाया गया सामान किसी सुपात्र, भ्रामर, नरंद या भांजे को दिया जाता है और यह भी ध्यान रखे की यह भवरी का सामान अपने गोत्र या अपने से निम्न गोत्र में ही दान नहीं देना चाहिए